Afghanistan के खिलाफ न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम की जीत से Point Table में आया बड़ा बदलाव। सेमीफाइनल की दो टीमें हुई तय तो दो को लेकर चार टीमों में है जमकर घमासान। जी हां, हम बात कर रहे हैं वनडे World Cup 2023 की। जैसे जैसे मुकाबले नहीं महामुकाबले खेले जा रहे हैं, क्योंकि Point Table की रेस और भी ज्यादा रोमांचक होती जा रही है वर्ल्ड कप आगे बढ़ने के साथ में। लेकिन इस वर्ल्ड कप का एक बड़ा मुकाबला खेला गया अफगानिस्तान और न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम के बीच में। न्यूजीलैंड ने पहले अच्छी बल्लेबाजी करी और उसके बाद अच्छी गेंदबाजी, और जिसके दम पर न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम अफगानिस्तान को हराती है। और न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम की इस जीत से Point Table में बड़ा बदलाव आया है। सेमीफाइनल की तस्वीर साफ हो गई है। किस टीम को अब कितने मुकाबले जीतने होंगे, कौन सी टीम सेमीफाइनल की रेस से बाहर हो चुकी है, किन की मात्र औपचारिकता बाकी है, हम आपको पूरा Point Table समझाने वाले हैं। भारत के कितने मुकाबले जीतने होंगे, क्या कुछ करना होगा बाकी टीमों को, चलिए एक एक करके जानते हैं इस मुकाबले के बाद क्या है Point Table का हाल। लेकिन उससे पहले अगर आप भी है टीम इंडिया के फैन तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकॉन को भी जरूर दबाएं। चलिए जानते हैं Point Table का हाल। तो जी हां, अफगानिस्तान के खिलाफ न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम की बड़ी जीत से Point Table में बड़ा भूचाल आया है। कुछ टीमें सेमीफाइनल की मिली तो कुछ टीमें हो गई है बाहर। हम आपको सारे समीकरण बताएंगे कैसे इस जीत से Point Table में बड़ा बवाल पैदा हुआ है। लेकिन इस मुकाबले में क्या हुआ, पहले इसके ऊपर भी नजर डाल देते हैं। अफगानिस्तान क्रिकेट टीम ने टॉस जीता और पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया। न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम की शुरुआत बेहद ही शानदार रही, जहां 109 रन पर 109 रन बनाए एक विकेट के नुकसान पर। लेकिन उसके बाद न्यूजीलैंड को लगातार 3-4 बड़े झटके लगते हैं और न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम 110 रन पर 4 विकेट गंवा देती है। मतलब न्यूजीलैंड के बैक टू बैक विकेट चले गए। लेकिन उसके बावजूद भी तारीफ करनी होगी न्यूजीलैंड के टॉम लेथम की और ग्लेन फिलिप्स की। इन दोनों की अर्धशतकीय पारी के दम पर न्यूजीलैंड 288 रन बनाने में 6 विकेट के नुकसान पर कामयाब रहा 50 ओवर के अंदर। न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम एक वक्त बैकफुट पर था, लेकिन 288 रन का टारगेट दे दिया और पीछा करना इतना आसान नहीं था। अफगानिस्तान क्रिकेट टीम के 27 रन पर पहला विकेट, 27 पे दूसरा, 43 पे तीसरा, लगातार 3 विकेट चटकाने के बाद अफगानिस्तान बैकफुट पर चला गया और स्ट्राइक रेट बढ़ती गई, जिसकी वजह से अफगानिस्तान क्रिकेट टीम नियमित अंतराल पर विकेट गंवाता गया और इस लक्ष्य का पीछा नहीं कर पाया, जिसकी वजह से अफगानिस्तान को मिलती है बहुत बड़ी हार। लेकिन इस हार ने Point Table में बड़े सवाल खड़े कर दिए हैं। चलिए एक एक करके आपको सभी टीमों के हालात समझाते हैं। इस लिस्ट में 10वें पायदान पर नाम श्रीलंकन क्रिकेट टीम का आता है, जिन्होंने 3 मुकाबले खेले हैं, तीनों मुकाबलों में हार मिली है और नेट रन रेट भी बेहद ही खराब है। एकमात्र टीम जो इस Point Table में खाता नहीं खुला है पॉइंट का, श्रीलंकन क्रिकेट टीम का नाम नजर आता है। लेकिन श्रीलंका अब क्या सेमीफाइनल में जगह बना सकती है? श्रीलंका के बचे हैं 6 मुकाबले, 6 के 6 जीतेंगे तभी जाकर आप सेमीफाइनल में जगह बना पाएंगे। इसका मतलब ये हुआ कि ये पॉसिबल नहीं है, मात्र औपचारिकता बाकी है, वरना आप कह सकते हैं श्रीलंका हो चुकी है सेमीफाइनल की रेस से बाहर। डाउन फेज की लिस्ट में अगला नाम अफगानिस्तान क्रिकेट टीम का ही आता है। बहुत ही खराब खेल इन्होंने दिखाया था, जी हां, न्यूजीलैंड के खिलाफ बल्लेबाजी के द्वारा, जिसकी वजह से अफगानिस्तान क्रिकेट टीम ने 4 मुकाबले खेले हैं, केवल एक मुकाबले में जीत मिली है, 3 में हार मिली है और जिसकी वजह से अफगानिस्तान क्रिकेट टीम 2 पॉइंट के साथ में बहुत ही नीचे, जैसा कि आप देख रहे हैं रैंकिंग, वहां पर काम कर रही है। अफगानिस्तान क्रिकेट टीम को अब चूंकि 4 मुकाबले खेल चुकी है तो 5 मुकाबले और खेलने हैं। अगर पांचों के पांचों मुकाबले जीतती है तो ही अफगानिस्तान सेमीफाइनल में जगह बनाती है। इसका मतलब ये पॉसिबल नहीं है। आप कह सकते हैं अफगानिस्तान क्रिकेट टीम उस फाइनल की रेस से, सेमीफाइनल की रेस से बाहर हो चुकी है। अगर पॉइंट्स टेबल में ऊपर चढ़ते हैं तो अगला नाम नीदरलैंड क्रिकेट टीम का आता है। 3 में से 1 मुकाबले इन्होंने जीते हैं और 2 मुकाबले हारे हैं। 2 पॉइंट इस टीम के पास में है। इनकी नेट रन रेट बेहद ही खराब है। नीदरलैंड क्रिकेट टीम ने जो पलटवार साउथ अफ्रीका पर किया उससे उनका खाता जरूर खुला था। क्या ये टीम सेमीफाइनल में जगह बना सकती है? इस टीम को अभी भी 6 मुकाबले खेलने हैं और 5 मुकाबले जीतेंगे तभी जाकर सेमीफाइनल में जगह बनाएंगे। इस टीम को देखकर नहीं कह सकते कि ये टीम 6 में से 5 जीत जाएगी, इसीलिए इस टीम के लिए भी मात्र औपचारिकता बाकी है। ये टीम भी सेमीफाइनल की रेस से लगभग लगभग बाहर होने की कगार पर है। इस लिस्ट में अगला नाम ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट टीम का आता है। इन्होंने 3 में से 1 मुकाबला जी हां जीता है, 2 मुकाबले हारे हैं। 2 पॉइंट के साथ में ये टीम फिलहाल पॉइंट्स टेबल में रैंकिंग जो कि आप देख पा रहे हैं वहां पर रैंक कर रही है। ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट टीम क्या सेमीफाइनल में जगह बना सकती है? तो उम्मीदें इस टीम की भी बनी हुई है और चूंकि ये टीम पलटवार करना जानती है इसीलिए आप कह सकते हैं कि बचे हैं इस टीम के अभी भी 6 मुकाबले और उसमें से 5 मुकाबले अगर ऑस्ट्रेलिया ने जीत लिए तो ऑस्ट्रेलिया सेमीफाइनल में जगह बना सकता है। मतलब रास्ता मुश्किल जरूर है लेकिन नामुमकिन ऑस्ट्रेलिया के लिए नजर नहीं आता है। ऑस्ट्रेलिया वैसा कुछ काम कर सकती है। इस कड़ी में अगली टीम का नाम बांग्लादेश क्रिकेट टीम है, जो फिलहाल 3 मुकाबले खेले हैं, 1 मुकाबला जीता है, 2 हारे हैं और 2 पॉइंट के साथ में ये टीम जो है रैंकिंग कर रही है। अगर आप देखेंगे तो फिर बांग्लादेश क्रिकेट टीम का अगला मुकाबला इंडिया से है, मस्ट विन मुकाबला है। अगर वो हार गए तो आप सेमीफाइनल की रेस से बाहर हो जाएंगे, क्योंकि बांग्लादेश के भी समीकरण यही कहते हैं कि बचे हैं 6 मुकाबले, 5 मुकाबले हर हाल में जीतने जरूरी है। अगर ऐसा कर गए तो फिर आप बांग्लादेश सेमीफाइनल में जगह बनाएंगे। तो अगला मुकाबला इंडिया के लिए मस्ट विन है, वो हार गए तो सारे के सारे मुकाबले जीतने पड़ेंगे उसके बाद के। चलिए इस रैंकिंग में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं पांचवें पायदान की टीम यानी इंग्लैंड क्रिकेट टीम की। 3 में से 1 मुकाबला केवल जीता है, 2 मुकाबले हारे हैं, 2 पॉइंट के साथ में ये टीम पांचवें पायदान पर रैंक कर रही है। इंग्लैंड क्रिकेट टीम को भी अभी भी 6 मुकाबले खेलने हैं और उसमें से 5 मुकाबले हर हालात में जीतने जरूरी है। 6 में से 5 जीतना इंग्लैंड के लिए आसान नहीं, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया से भिड़ना है, पाकिस्तान से भिड़ना है। इंग्लैंड का मुकाबला जो होना है वो साउथ अफ्रीका से भी होना है, इंडिया से भी होना है, तो दिक्कतों का सामना इंग्लैंड को भी करना पड़ेगा। 6 में से 5 जीतेंगे तभी सेमीफाइनल में जगह बनाएंगे। इस लिस्ट में चौथे पायदान पर नाम पाकिस्तान क्रिकेट टीम का आता है। 3 में से 2 मुकाबले जीते हैं, एक मुकाबला हारा है, 4 पॉइंट के साथ में फिलहाल ये टीम चौथे पायदान पर रैंक कर रही है। पाकिस्तान क्रिकेट टीम क्या सेमीफाइनल में जगह बना सकती है? तो जी हाँ, सेमीफाइनल के रास्ते पाकिस्तान के तो बहुत आसानी से नजर आते हैं, लेकिन सच्चाई कुछ और बयां होती है। दरअसल 6 मुकाबले इन्हें भी खेलने हैं अभी भी, और उसमें से केवल 4 मुकाबले भी जीत गए ना पाकिस्तान, तो फिर वो सेमीफाइनल में जगह बना लेगी। लेकिन पाकिस्तान के सारे के सारे बड़े मुकाबले जिसमें वो एक इंडिया के खिलाफ खेली थी वो हार गई। अब साउथ अफ्रीका हो, न्यूजीलैंड हो, इंग्लैंड हो, ऑस्ट्रेलिया हो, अफगानिस्तान हो, तो इन सब के खिलाफ, जैसे बांग्लादेश हो, इन सब के खिलाफ अभी पाकिस्तान के सारे मुकाबले बाकी हैं, तो फिर वहां इनकी दिक्कतें बढ़ जाएगी। लेकिन समीकरण क्या है, 6 में से 4 जीतने हैं। साउथ अफ्रीका के हालात भी कुछ वैसे ही नजर आते हैं। दरअसल साउथ अफ्रीका 3 मुकाबले खेली है, 2 मुकाबले जीती है, एक मुकाबला हारी है, 4 पॉइंट के साथ में फिलहाल पॉइंट्स टेबल में तीसरे पायदान पर है। क्या साउथ अफ्रीका सेमीफाइनल में जगह बना सकती है? बना तो सकती है। दरअसल 6 मुकाबले इन्हें भी अभी खेलने हैं और केवल 4 मुकाबले जीतने हैं। केवल तो 4 नहीं होंगे क्योंकि बड़े मुकाबले अभी बाकी है। सबसे बड़ा डिसअपॉइंटिंग इनके लिए यह रहा कि वो नीदरलैंड के खिलाफ हार गए, कहीं इन्हें बाहर न कर दे। 6 में से अब 4 जीतना बहुत डिफिकल्ट होने वाला है साउथ अफ्रीका के लिए। इस Point Table में दूसरे पायदान पर इंडियन क्रिकेट टीम है, जिन्होंने 3 मुकाबले खेले, तीनों के तीनों जीते हैं, 6 पॉइंट के साथ में फिलहाल दूसरे पायदान पर रैंक कर रही है। और इंडिया का अगला मुकाबला बांग्लादेश के खिलाफ, अगर वो जीतती है तो तस्वीर और राह बहुत आसान हो जाएगी। फिलहाल इंडिया को 6 मुकाबले खेलने हैं और उसमें 3 मुकाबले भी जीते ना, इंडिया 50% भी विन करता है तो भी वो सेमीफाइनल में जगह बना लेगी। और अगर जो बांग्लादेश के खिलाफ जीत मिल गई तो रास्ता और आसान हो जाएगा। और न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम फिलहाल पॉइंट्स टेबल में पहले पायदान पर है और अब आप यहां पर ठप्पा लगा सकते हैं कि न्यूजीलैंड ने कर लिया है लगभग लगभग सेमीफाइनल तय। अब हम ऐसा इसीलिए भी कह रहे हैं क्योंकि न्यूजीलैंड पहले पायदान पर है, 4 मुकाबले खेली, चारों के चारों जीती है, एक भी नहीं हारी है। पॉइंट्स टेबल में 8 पॉइंट इस टीम के पास में आ गए हैं। इस टीम को अब भी 5 मुकाबले खेलने हैं और अगर उसमें से 2 मुकाबले भी जीत लिए ना, 5 में से कितने, 2 मुकाबले, तो भी ये टीम सेमीफाइनल में जगह बनाएगी। तो इसका मतलब न्यूजीलैंड की जगह पक्की कर लीजिए और कुल मिलाकर भारत की भी जगह आप पक्की कर सकते हैं। तो ये 2 टीमें तो तय हैं, बाकी साउथ अफ्रीका, पाकिस्तान, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में कांटे की टक्कर देखने को मिलेगी। यह है Point Table के हालात। आपको ये वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और कमेंट में बताएं फाइनल में आप किन 2 टीमों को देखना चाहते हैं।